गुजराद में पूरी कैबिनेट बदलने पर बीजेपी में घमासान अब कल होगा मंत्रियों का शबत ग्रहन 27 विधाइग बनेगे मंत्री कैबिनेट में सभी नए चेहरी शामित हो राहूल गांधी का बीजेपी पर हमला कहा कि बीजेपी आरेसेस के लोग हिंदू नहीं सिर्फ धर्म का इस्तमाल करती बीजेपी का पलटबार कॉंग्रिस को हिंदू धर्म से नफरत देवी दीवताओं के अपमान पर मापी मांगे राहूल गांधी पंजाब कॉंग्रिस अध्यक्षिन अवजो सिंग सिध्धू का बयान कहा कि तीनों कृषी कानूनों के लिए अकाली दल जिम्यदार नए कानून बनने के वक्त एंडिये का हिस्सा था अकाली दल यूपी में अबाजान के बाद चाचाजान के एंट्री किसान इता राकेश टिकैत ने ओवेसी को बताये बीजेपी का चाचाजान ए आईम आईम का पलट बार पूछा जब मुजफर नगर में दंगे हुए थे तो कहां छिपे थे हंगामे के बीच समय से पहले ही विधासभा की कारेवाही सगित मंत्री शांती धारिवाल और स्पीकर के बीच तीखी नोग जोग डोक्टर सीबी जोशी बोले मुझे अनुश्यासन हींता बरदाश्च नहीं अलंकि सदन फिर से क्या जा सकता है आहुत चोटे व्यपारियों को मुझे मंत्री के बड़ी राहत उद्योग विभाग का बकाया आग करोड हुगा माफ लगू उद्योगों में जोडे उद्मियों पर दो दशक से बकाया है रिन मुझे मंत्री कहलों के बड़ी पहल गाउं धानियों में मिलेगी एडवांस जांच की स्वीधा 625 करोड के प्रोजेक्ट के लिए चिकेसा विभागने मांगी निवीदा राजिसान के टाउंशिप निटी में बड़े बदलाव की तैयारी मंत्री शांती धारिवाल के नर्देश पर खाखा तैयार टाउंशिप लानिवाले विकास करताओं को मिलेगी रहत राजिसान से अब दूर नहीं दिल्ली मुंबई प्रदेश के साथ जिलों से गुचरे का 372 किलोमेटर का एक्सप्रेस वे कल के इंद्रे मंत्री नितिन गड़करी कामखाज का करेंगी निरिक्षन जोदपूर सीकर में एसीवी की कारवाई सीकर में पी डबली डी का डबली ओ बीससार की रिश्वत लेती ट्रैप जोदपूर में बनार चोकी का हेड कोंस्टेबल ने माराम ट्रैप किया गया